SPG सुरक्षा पर घ्रिमंत्राले का फर्मार अब विदेशी दोरे पर साथ होंगे जवान केंद्रे घ्रिमंत्राले स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप सुरक्षा को लेकर नए बदलाव कर रहा है जिने भी ये सुरक्षा प्राप्थ है अब उनके साथ विदेशी दोरो पर भी SPG के जवान तैनात रहेंगे यानि कोई भी वेक्ती जिसे ये सुविधा प्राप्थ है उसके साथ जवान भी विदेश का दोरा करेंगे पहले ऐसा नहीं होता था लेकिन अब सरकार नियमों में बदलाव कर रही है सरकार के इस वैसली को कॉंग्रेस के पूर्वध्यक्ष राहुल गांधी और गांधी परिवार के अन्य सदस्यों के दोरों से जोड़ा जा रहा है आपको बता दे कि SPG सुरक्षा देश में प्रधान मंत्री और पूर्व प्रधान मंत्रियों को दी जाती है अभी ये सुविधा प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी के अलावा गांधी परिवार को मिलती है इनमें कॉंग्रेस सद्ध्यक्स सोन्या गांधी, पूर्वध्यक्स राहुल गांधी और महासचीव प्रियंका गांधी वाड़रा भी शामिल है पहले सुरक्षा पूर परधानमंतरी मर्मोहन सिंग को भी दी जाती थी लेकिन हाल ही में उनकी सुरक्षा में सिर्फ जैट प्लस कवर कर दिया गया है आपको बता दे कि महाराश्च्र चुनाओ से पहले राहुल गांधी विदेशी दोरे पर रवाना हो गए हैं इस बात की चर्चाएं हैं कि वो बैंको गए हैं या फिर कमबोडिया लेकिन उनकी अधिकारिक लोकेशन की जानकारी नहीं है बीजेपी की ओर से कहीं बार इस पर सवाल उठाए जा चुके हैं कि राहुल गांधी एकसर ऐसी विदेशी आतराओ पर जाती हैं जिसकी देश को जानकारी नहीं होती है जबकि वो विपक्षी पार्टी के बड़े नेता हैं इसके पहले भी राहुल गांधी कई बार पचास दिन की चुट्टिया ऐसे दोरों पर गए हुए हैं जिन पर बीजेपी निशाना साथती रहती हैं अभी तक क्या होता था? दर असल गांधी परिवार के और से जब भी कोई वेक्ती विदेश दोरे पर जाता था तो वो अपने पहले स्टोपेज तक ही SPG की शुरक्षा को ले जाता था लेकिन उसके बाद वो उन्हें वापस भेज देते थे गांधी परिवार के और से इस दोरान प्राइवेसी का हवाला दिया जाता था और अपनी यातरा को आगे बढ़ा दिया जाता था यानि अब दिल्ली से विदेश जाने और वापस दिल्ली आने तक SPG सुरक्षा के जवान गांधी परिवार के साथ रहेंगे झाल